नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं उद्यान विज्ञान के 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे चुके हैं और आगामी एग्जाम जैसे कृषि पर्यवेक्षक R E A O, JET, C U T, W इन सभी के लिए महत्वपूर्ण होंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मिल जाएगा जिसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, निम्न में से बेर की कौन सी अगेती किस्म है? पहला ऑप्शन है सेब, बी नंबर है गोला, सी नंबर है मुंडिया और डी नंबर है गोमाकृति। तो अगर बात करें बेर की अगेती किस्म कौन सी है तो बेर की अगेती किस्म है गोला। कौन सी है? गोला। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो, आम में फूलों को झड़ने से रोकने के लिए उपयोग में लाया जाता है, यानी कि आम में फूलों को झड़ने से रोकने के लिए किसको उपयोग में लाया जाता है? टू फोर डी बीस P P M, two four D पचास P P M, C number है एन एन ए यानी नेफ्थलीन एसेटिक एसिड पचास पी पी एम और पैक्लोब्यूट्राजोल दो सौ पी पी एम। तो अगर बात करें दोस्तों याद रखना इसका राइट आंसर हो जाएगा टू फोर डी बीस पी पी एम, यानी कि आम में फूलों को झड़ने से रोकने के लिए किसका उपयोग करते हैं? टू फोर डी बीस पी पी एम का यूज किया जाता है। दूसरा अगर मैं आपको बता दूं कि पैक्लोब्यूट्राजोल की बात करें तो पैक्लोब्यूट्राजोल आम में जो एकांतर फलन की समस्या होती है ना, आम में एकांतर फलन यानी कि अल्टरनेट बियरिंग की जो समस्या होती है उसको क्या है दूर करने के लिए पैक्लोब्यूट्राजोल का यूज किया जाता है। और कितना यूज किया जाता है तो ये भी आपको याद रखना है, पाँच से दस ग्राम यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, आम के पुष्पक्रम होते हैं, आम के जो पुष्पक्रम होते हैं वो कैसे होते हैं? केवल मादा पुष्प होते हैं, केवल उभयलिंगी पुष्प होते हैं, नर व उभयलिंगी पुष्प होते हैं, मादा व उभयलिंगी पुष्प होते हैं। तो अगर बात करें आम में जो पुष्प होते हैं वो कैसे होते हैं? नर व उभयलिंगी होते हैं। कौन से होते हैं? नर और उभयलिंगी पुष्प पाए जाते हैं आम के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से पपीता की एक लिंगाश्री किस्म कौन सी है? पहला ऑप्शन है कुर्क हनीड्यू, बी नंबर है पूसा मेजेस्टी, सी नंबर है सूर्या और डी नंबर है पूसा जाइंट। तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा क्या? पूसा जाइंट। तो पपीता की एक लिंगाश्री किस्म कौन सी है? पूसा जाइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से अमरूद का उकटा रोग प्रतिरोधी मूलवृंत कौन सा है? सीडियम गुआजावा, ये तो बोटनिकल नेम होता है, सीडियम बेंजामिना, सीडियम ग्यूनिच और सीडियम फ्रेडिस सेंथेनियम। तो इसका अगर बात करें सीडियम फ्रेडिसथेनियम, ये इसका मूलवृंत होता है, वो उकटा रोग प्रतिरोधी मूलवृंत होता है। क्वेश्चन नंबर छः की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा सेब का एक बोना मूलवृंत है, यानी कि इनमें से सेब का एक मोना मूलवृंत कौन सा है? M nine, M twenty five, M fifteen और एम वन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेब का बोना मूलवृंत होता है वो कौन सा होता है? एम नाइन होता है। कौन सा होता है मेरे प्यारे दोस्तों? एम नाइन होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से अनार का सबसे गंभीर रोग कौन सा है जो इसके क्षेत्रफल को फैलने के रुकावट पैदा कर रहा है, यानी कि अनार का जो क्षेत्रफल है, एरिया है, वो बढ़ने नहीं दे रहा है, वो कौन सा रोग है? पहला है लीफ स्पॉट, बी नंबर ऑप्शन है बैक्टीरियल ब्लाइट, तीन नंबर है बैक्टीरियल बेल्ट और डी नंबर है एंथ्रेक्नोज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बैक्टीरियल बेल्ट उगता। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। निम्न में से किस फसल में प्रसारण के लिए वीनियर रोपण का प्रयोग किया जाता है? इनकी वीनियर रोपण या वीनियर ग्राफ्टिंग का यूज किसमें किया जाता है? पपीता, केला, आम और नींबू। तो राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हो जाएगा? आम हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना न भूलें। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्न में से किस फसल में प्रसारण के लिए सील्ड कलिकाइन का प्रयोग किया जाता है? प्रसारण के लिए सील्ड कलिकाइन का प्रयोग किया जाता है पपीता, केला, नींबू और अंगूर। सील्ड कलिकाइन का प्रयोग है वो किसमें किया जाता है दोस्तों? नींबू में किया जाता है। नेक्स्ट, अमरूद में मीडो विधि में कतार व पौधों के मध्य की दूरी कितनी रखी जाती है? यानी कि अमरूद के अंदर मीडो विधि में कतार व पौधों के मध्य की दूरी कितनी रखी जाती है? Two into one, two into three, two into two और थ्री इंटू थ्री। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टू इंटू वन रखी जाती है। कितनी रखी जाती है? टू इंटू वन रखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कृषि पर्यवेक्षक के आप अगर नोट्स लेना चाहते हैं जो हमने एनसीईआरटी बुक के आधारित पर तैयार किए हुए हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। जो नीचे दिए हुए नंबर है उन पे आप संपर्क कर लीजिए, आपको और नोट्स का डेमो भी देख लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आम के अर्का पुनित किस्म है वो किन के संकरण से विकसित की गई है? आम की अर्का पुनित किस्म का संकरण है वो किससे विकसित किया गया है? पहला ऑप्शन है नीलम और अल्फांजो, बी नंबर ऑप्शन है अल्फांजो व नीलम, सी नंबर है अल्फांजो व बैंगनपल्ली और डी नंबर है अल्फांजो और जनार्दन पसंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अल्फांजो और बैंगनपल्ली। तो किसके अर्का पुनीत को क्या तैयार किया गया है? अल्फांजो और बैंगनपल्ली के क्रॉस से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से प्याज की कौन सी किस्म खरीफ मौसम है तो सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला ऑप्शन है Agrifound light red, B number है एग्रीफाउंड डार्क रेड, सी नंबर है पूसा रेड और डी नंबर है पूसा रत्नार। तो यानी कि इसमें प्याज की जो खरीफ मौसम के लिए सबसे बेस्ट किस्म है वो कौन सी हो जाएगी? एग्रीफाउंड डार्क रेड हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? एग्रीफाउंड डार्क रेड हो जाएगी। नेक्स्ट, फूल गोभी में प्रमाणित बीज उत्पादन हेतु पृथक्करण दूरी रखी जाती है। यानी फूल गोभी में प्रमाणित बीज उत्पादन के लिए पृथक्करण दूरी आइसोलेशन डिस्टेंस है वो रखी जाती है सौ मीटर, ढाई सौ मीटर, पाँच सौ मीटर, हज़ार मीटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हज़ार मीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक हज़ार मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस सब्जी में विटामिन सी सर्वाधिक होता है? निम्न में से किसमें से विटामिन सी सर्वाधिक पाया जाता है? ऑप्शन है टमाटर, मिर्च, बैंगन और मूली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों मिर्च। तो यानी कि मिर्च के अंदर क्या है, सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फालसा का व्यवसायिक प्रवर्धन होता है, यानी कि फालसा के अंदर व्यवसायिक प्रवर्धन होता है बीज द्वारा, टिश्यू कल्चर, टी या सीड कलिका ग्राफ्टिंग। तो फालसा में व्यवसायिक प्रवर्धन होता है वो किसके द्वारा होता है? बीज के द्वारा होता है। याद रखना पपीता और फालसा में व्यवसायिक प्रवर्धन बीज के द्वारा होता है। नेक्स्ट है मूली की कौन सी किस्म यूरोपियन प्रकार की है? पहला ऑप्शन है जापानीज बाट, दूसरा है पूसा रेशमी, सी नंबर है पूसा चेतकी और डी नंबर है पूसा हिमानी। तो यूरोपियन टाइप की जो किस्म है वो कौन सी है? पूसा हिमानी है। कौन सी है? पूसा हिमानी। इसका राइट आंसर हो जाएगा पूसा हिमानी। कुछ लोग सोच रहे हैं जापानीज व्हाइट है, जापानीज व्हाइट नहीं है, इसका राइट आंसर है पूसा हिमानी। नेक्स्ट, सालविया किस्म निम्न में से किस फसल की है? सालविया किस्म है वो किस फसल की है? टमाटर, मेट, मटर, बैंगन और मूली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मटर। और याद रखना सालविया किस्म है वो फली सहित खाने वाली किस्म है मटर की, यानी कि फली के सहित खा सकते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्ता गोभी की अगेती किस्मों में इष्टतम इष्टतम रोपण दूरी रखी जाती है तीस इंटू तीस, तीस इंटू पैंतालीस, पैंतालीस इंटू पैंतालीस और साठ इंटू साठ। तो पत्ता गोभी की अगेती किस्मों में इष्टतम रोपण दूरी रखी जाती है वो कितनी रखी जाती है? पैंतालीस इंटू पैंतालीस रखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी सब्जी में प्रोटोएंड्री पाई जाती है? कौन सी सब्जी में प्रोटोएंड्री पाई जाती है? पहला ऑप्शन है प्याज, बी नंबर है मूली, सी नंबर है पत्ता गोभी, डी नंबर है फूल गोभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्याज यानी ऑनियन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से फलदार पौधों में बीजों से बीजों को फलों से निकालने के पश्चात कुछ ही दिनों में उनकी जीवन क्षमता खो देते हैं, यानी कि बीजों की जो जीवन क्षमता होती है वो खत्म हो जाती है। ऑप्शन है पहला आंवला, दूसरा है नींबू, सी नंबर है पपीता और डी नंबर है सेब। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा? नींबू। तो ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बीस क्वेश्चन थे, आपको कैसे लगे? अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को अगर आपने अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से।